सभी को नमस्कार। आज की हिंदी की कक्षा में आज आप सभी का स्वागत है। आज हम स्नातक तृतीय वर्ष के लिए आधुनिक हिंदी कविता में महादेवी वर्मा द्वारा रचित मधुर मधुर मेरे दीपक जल कविता को पढ़ेंगे। पिछली कक्षा में हमने इस कविता के कुछ अंश पढ़े थे, उससे आगे का हम आज पढ़ेंगे। द्रुम के अंग हरित कोमलतम, ज्वाला को करते हृदयंगम, वसुधा के जड़ अंतर में भी बंदी है तापों की हलचल, बिखर बिखर मेरे दीपक जल। मेरी निश्वासों से द्रुतर सुभग न तू बुझने का भय कर, मैं अंचल की ओट किए हूँ अपनी मृदु पलकों से चंचल, सहज सहज मेरे दीपक जल। सीमा की लघुता का बंधन है अनादि तू मत घड़ियाँ गिन, मैं दृग के अक्षय कोषों से तुझमें भरती हूँ आँसू जल, सजल सजल मेरे दीपक जल। पूर्व में जो हमने पढ़ा उसमें महादेवी वर्मा दीपक के माध्यम से अपने जीवन की वेदना को व्यक्त करती हैं। इस पद में जो महादेवी वर्मा हैं उन्होंने अपने वेदनामय जीवन को निरंतर जलते हुए प्रियतम का पथ आलोकित करने को कहा है। कवयित्री कह रही हैं कि हे दीपक, तू क्या है, हँसते हँसते जल, यानी स्वयं की इच्छा से, प्रसन्नता से तू क्या है, जल, यानी प्रियतम के पथ को आलोकित करने के लिए तू यानी अपना जीवन है वह जलाते रहो। यहाँ आगे इसी क्रम में कवयित्री कह रही है कि द्रुम के अंग हरित कोमलतम, ज्वाला को करते हैं हृदयंगम, वसुधा के जड़ अंतर में भी बंदी है तापों की हलचल, बिखर बिखर मेरे दीपक जल। कवयित्री कह रही हैं कि वृक्षों की हरी भरी डालें यद्यपि अतीव कोमल और आकर्षक लगती है, परंतु ज्वाला को करते हृदयंगम, परंतु वह क्या है, सूर्य की जो प्रखर ज्वाला रूपी जो उष्मा है उसको अपने अंदर समाविष्ट करने करके ही वह हरी भरी रहती है।
वसुधा के जड़ अंतर में, यानी इस धरती के गर्भ में आंतरिक ऊष्मा और तापों की हलचल है। भाव यह है कि बाहर से अच्छे मनोरम लगने वाले अचेतन पदार्थों में भी आंतरिक संताप के लक्षण मौजूद रहते हैं। इसलिए मेरे दीपक, तू बिखर बिखर मेरे दीपक जल। इसलिए हे जो दीपक, तू कौन जीवन रूपी दीपक, तू चारों ओर अपना आलोक बिखेरता हुआ जल। आगे कवयित्री कह रही है कि मेरे निश्वासों से द्रुतर सुभग न तू बुझने का भय कर। कवयित्री कहती है कि मेरे जीवन रूपी दीपक, प्रिय के विरह में मेरा जीवन नित्य प्रति कृश हो गया है। मेरी निश्वासें बढ़ रही हैं, ये बढ़ती हुई निश्वासें जीवन को अंत की ओर ले जाने का परिचायक है। इनसे जीवन रूपी जो दीपक है उसके बुझने का भय उत्पन्न हो रहा है। मैं अंचल की ओट किए हूँ अपने मृदु पलकों से चंचल। कवयित्री कह रही है कि इस खतरे से मुक्ति का आश्वासन देती हुई कि मेरे जीवन रूपी दीपक, तू तेज गति से निकलने वाली निश्वासों से बुझ नहीं सकेगा, क्योंकि मैंने अपने चंचल पलकों से अंचल की ओट में कर लिए। अर्थात तेज हवा से दीपक को सुरक्षित जलने के लिए उसे आंचल की ओट कर दी है। मेरे चंचल पलकें ही इसके आवरण के लिए अंचल बन गई है। इसलिए सहज सहज मेरे दीपक जल, इसलिए मेरे जीवन रूपी दीपक को बुझने का खतरा नहीं है। सहज सहज यानी सहजता से तू है जल और प्रियतम का पथ आलोकित कर। सीमा ही लघुता के बंधन है अनादि, तू मत घड़ियां गिन, मैं दृग के अक्षय कोषों से तुझ में भरती हूँ आंसू जल। कवयित्री आगे अपनी जीवन की व्यापकता एवं त्याग भावना का निरूपण करती हुई कह रही है कि मेरे जीवन रूपी दीपक, तू सदैव सहज जीवनेच्छा से जलता रहे, यह शरीर की सीमा ही तेरे जीवन का प्रमाण है।
मिट्टी का अस्तित्व दीपक की लघुता का प्रमाण है। यह शरीर जीवन की क्षण भंगुरता का परिचायक है। इस शरीर के बंधन से जीवन की लघुता का बोध होता है, किंतु तू तो कौन अपने स्वयं के जीवन के लिए कह रही है कि तू तो अनादि है, तेरा कभी क्षय नहीं हो सकता। तुझे अपने जीवन काल की घड़ी पल गिनने की जरूरत नहीं। आत्मा अनादि और अनंत है, उसका समय गिनना अज्ञानता है। अनादि अनंत जीवन की लघु सीमा का विचार करना भी अनुचित है। इसलिए हे मेरे जीवन रूपी दीपक, मेरे नेत्रों के आंसुओं का अक्षय कोष है, मैं तुझ पर निरंतर अश्रुओं का जल डालती रहूँगी और तुझे सदा सींचती रहूँगी। अर्थात क्या कहना चाह रही है कवयित्री कि प्रियतम की मधुर स्मृतियों के कारण जो अश्रु कण बहेंगे उनसे जीवन को निरंतर जलने का संबल मिलेगा। क्या है उसके जीवन का सहारा? प्रियतम की स्मृतियों में जो अश्रु कण निकलते हैं उसको कवयित्री ने अवलंब बताया है। दीपक के माध्यम से जो है महादेवी वर्मा जी आत्मा के ज्ञान स्वरूप तथा जीवन की व्यापकता का रहस्यमय चित्रण किया है। सहज सहज ऐसे जो शब्द हैं इनमें पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार हैं। द्रग में वैसे जो इनकी ये रहस्यमयी कविताएँ हैं इनमें जो रूपक अलंकार है उसका वर्णन हुआ है। रूपक में भी हम रूप का अतिशयोक्ति अलंकार कह सकते हैं कि अतिशय जो इन्होंने है रूप देने का कार्य किया है। सजल सजल मेरे दीपक जल, तू असीम तेरा प्रकाश चीर। खेलेंगे नव खेल निरंतर, तम के अणु अणु में विद्युत अमिट चित अंकित करता, सरल सरल मेरे दीपक जल। तू जल जल जितना होता छे, वह समीप आता छलना में, मधुर मिलन में मिट जाता, उसकी उज्जवल स्मित में घुल घुल खिल मदिर मदिर मेरे दीपक जल, प्रियतम का पथ आलोकित कर। यहाँ जो कवयित्री है अपने जीवन रूपी दीपक को संबोधित करती हुई कह रही हैं कि हे मेरे जीवन रूपी दीपक, तू सजल सुगंधित होकर जलता रह। यह सत्य है। क्या सत्य बताना चाह रही हैं कि तुम असीम तेरा प्रकाश चीर, खेलेंगे नव खेल निरंतर। कवयित्री कह रही है कि यह सत्य है कि जीवन में निराशा का अनंत अंधेरा है और इस अंधेरे का कहीं छोर छोर नजर नहीं आता है, फिर भी तेरा प्रकाश चिरंतर है। तम के अणु अणु में विद्युत अमिट चित्र अंकित करता। आगे कह रही हैं कि प्रकाश अपनी शाश्वतता और अमरता के कारण अंधेरे की चुनौती झेलने में समर्थ हैं। इस प्रकार अंधेरे और प्रकाश निरंतर ऐसे खेल खेलेंगे जिसमें कड़ी चुनौती होगी। हे मेरे जीवन रूपी दीपक, तू अंधकार के अणु अणु में प्रकाश का चित्र अंकित कर दे। इस प्रकार जीवन की निराशा को मिटाता हुआ तू निरंतर सरल स्वाभाविक गति से जलता रह। निरंतर स्वाभाविक गति से जलता रह। कवयित्री कहती हैं कि तू जल जल के जितना होता छे वह समीप आता छलना में। कवयित्री कह रही है कि मेरे जीवन रूपी दीपक, तू सहज भाव से जितना भी जल जल के क्षय होता है वह माया में अव्यक्त प्रियतम उतना ही समीप आता है। वह प्रियतम मुझे निरंतर छलता रहता है और दूर दूर भागता रहता है, लेकिन मेरी आत्मविसर्जन की साधना से द्रवित होकर जब मेरे पास आवे तो मैं उसके साथ मिलन का सुख पाऊंगी। मधुर मिलन में मिट जाता उसकी उज्जवल स्मित में घुल खिल। तब उसकी कौन सी तब उसी हंसी के उज्जवल प्रकाश से तू भी अपना अस्तित्व समाप्त कर देना तथा स्वयं को उसी प्रियतम के अस्तित्व में पूर्णतया विलीन कर देना। अतः मेरे जो दीपक हैं, मदिर मदिर मेरे दीपक जल, प्रियतम का पथ आलोकित कर। इसलिए मेरे जीवन रूपी दीपक तू निरंतर जलता रहे और कैसे मंद मंद गति से निरंतर जलता रहे और प्रियतम का पथ प्रकाशित करना। यहाँ कवयित्री जीवात्मा की अलौकिकता की व्यंजना करती है और जो सजल सजल मदिर मदिर इनमें पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार प्रकाशित हुआ है। गेयता इस काव्य में है। इस तरह महादेवी वर्मा ने अपने जीवन को दीपक का रूप बना के प्रस्तुत किया है कि प्रियतम, यहाँ प्रियतम जो है ईश्वर, आत्मा का परमात्मा से मिलन, स्वयं के जीवन आत्मा के प्रतीक रूप में और जो परमात्मा से मिलन है उसको व्यक्त किया है। आज की कक्षा में इतना ही, इसके आगे हम कल पढ़ेंगे। धन्यवाद।